आज की इस नावंकन की सवा में हमारे बीच में मौझूद सर्दापुरा से विदायक और रास्तान के लोखप्रीय मुख्य मंतरी आधर्निय श्री अशोक एलोज जी हमारे बीच में मौझूद अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमिटी के मा सचिव और रास्तान के प्रभारी आधरने श्री अविनाश पांडे जी हमारे प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष आधरने श्री सचिन पाइलेट जी यहाँ पर हमारे बीच में मौझूद अखिल भारते कॉंग्रेस कमिटी के सचिव और जोदपूर के प्रबारी आदरने श्री विवेक बंसल जी यहाँ पर उपस्तित रास्तान सरकार के कैबिनेट मंत्री आदरने डॉक्टर बीडी कल्ला साथ आदरने श्री शांती धारिवाल जी आदरने श्री हरीश चोधरी जी आदरने श्री सुकराम जी विश्नोही साथ हमारे जोदपूर के प्रबारी मंत्री आदरने श्री लालचन जी काटारिया जी यहां पर हमारे बीच में मौजूद राश्तान सरकार के चिकितसा मंतरी और कैمपेंड कमेटी के अध्याइक्ष आदेने श्रीरगु शर्मा जी हमारे बीच में मौजूद रास्तान सरकार के कैबनेट मंतरी आदेने श्री प्रताब सिंग झी खाचर объяс जी यहाँ पर मौझूद हमारे कैबिनेट मंत्री राज़तान सरकार के आधनेश्री साले मौम्मद जी यहाँ पर मौझूद विदाएक श्री मादेर जी खंडेला साथ हमारे राज़तान सरकार के मंत्री आधनेश्री भांवर सिंग जी भाटी साथ उपस्तित आधनेशी महिंदर चौधरी जी और बाड मेर जैसल मेर से हमारे पार्टी के प्रत्याश्री आधनेशी मानवेंदर सिंग जी यहां पर हमारे प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी के मासचेव और जोदपुर शहर के प्रवारी आदियाक्ष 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 आद मेरी बड़ी बहन श्रीमती मनीशा पमार जी ओस्या से विदायक सुश्री दिविया मदेना जी यहां पर मौजूद शेरगड की विदायक श्रीमती मीना कवर जी लूनी के विदायक आदरने श्री महेंदर जी विश्नोई जी लवावट के विदायक श्री किष्णाराम जी विश्णोई साथ यहाँ पर मौजूद विदायक श्री जग्दीज जी जांगिर जी हमारे जैपूर में आदश नगर के विदायक श्री रफीक खां जी सिरोई से यहाँ पे हमारे बीच में पदारे विदायक आदेनेशी सहीम लोडा जी प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के पूरवद्धेक्ष डॉक्टर चंदरबान साब पूर में मंत्री रहे आदेनेशी जितिंदर सिंग जी यहाँ पर मंच पे विराजमान पूर सांसद आदेनेशी अश्कली टांक साब आदेनेशी मती चंद्रेश कुमारी जी पूर सांसद हमारे बीच में मंच पे मौजूद आदेनेशी धर्मेंदर जी राठोट साब आदेनेशी रंदीब धंकर जी यहां पर हमारे बीच में जैपुर से पदारे राजस्तान जाट मासवा के अद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् पूर विदायक आदरने श्री ओम जोशी जी हमारे बीच में मौजूद नागोर के पूर सांसद आदरने श्री रिचपाल जी मिर्जा साथ यहां पर हमारे बीच में पाली के लोकसबास के प्रत्याशी आदरने श्री बद्री राम जी जाकर साथ सूर्सागर से हमारी पार्टी के प्रत्याशी रहे प्रॉफिसर अयूप खान साथ हमारे प्रत्याशी विदायक रहे फलोदी के आदरनेशी महेश व्यास जी यहां मंच पर राजमान श्री जेपू खान जी आदरनेशी सुपारस बंडारी जी हमारे देहात महिला कॉंग्रेस कमेटी की अद्यक्ष वेन शिमती संगीता बेनिवाल जी यहाँ पर मौझूद हमारे देहात जिवा कॉंग्रेस के अद्यक्ष आदने श्री विक्रम सिंग जी हिंदा साब चातर संग के अद्यक्ष श्री सुनील चौधरी जी श्री विजे पूनिय जी, हमारे पूर मंत्री श्री मूल्चन जी मीना सहः, हमारे रास्तान सरकार के मंत्री आधरने श्री उदेलाल जी आंजनास, मेरी माता जी श्री मती सुनीता गहलोज जी, यहाँ पर मौझूद श्री उमेज सिंग जी राटोड साब श्री रतन देवासी जी श्री हन्मान सिंग जी खांग्टा साब श्री नारान राम जी बेडा साब पूर विधायक और गंगापुर सिटी से यहाँ पर अधारे विधायक आदने श्री रामकेश मीना जी उपस्तित मंच पे तमाम दूसरे सभी नितागर्ण सम्मानित मंच आज के इस चुनावी मिटिंग में पधारे वे बड़े मेरे बड़े बुजर्गों भाईयों युवासातियों प्रेस और मीडिया के बंदूँ मुझे खुशी है की मैं आप लोगं के बीच में जोथपूर लोग्सवास वाशेतर का प्रताशी बनके आया यह आप सब लोगं की भावना थी जोथपूर लोग्सवास शेतर की जनता का आशिरवाद था समर्थन था मेरे साथ Tay तमाम जो हमारे सीनियर नेता हैं लोकसवाज शेत्र के उनका मेरे उपर आशिरवाद था समर्तन था और तमाम जो जोत्पुर लोकसवाज शेत्र के कारे करता हूं की भावना को देखते वे हमारे राश्ट्री अद्दैक्ष आदरने राहूल गांदी जी ने मुझे आप लोगों के बीच में उमीदवार बना मैं मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं आप लोगों का अगर आशिरवाद रहा तो दिल्ली में आपकी आवाज बनूंगा और ना केवल दिल्ली में बलकि राश्टान की जो सरकार जैपुर में बैठती है वहाँ भी आपका वकील बनूंगा मानेनिय गैलोट साब ने जब जब आप लोगों के आशिरवाद से चाहे वो केंदर में मंत्री रहे हूं चाहे वो पाँच बार सांसद रहे और आज आपके आशिरवाद से समर्थन से वो तीसी वार मुक्यमंत्री हैं उन्होंने जोदपुर का जो विकास किया है जोदपुर लोक्सवाशेत्र का पूरे मारवाड का और रास्तान का जो विकास किया है मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इसी विकास की कड़ी को मैं आगे निरंतर बढ़ाऊंगा आप लोगों ने जो प्यार और आशिरवाद हरदम मानेने गेलोट साब पे कॉंग्रेस पार्टी पे रखा है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ उसी कड़ी को मैं आगे जोडने आया हूँ जैसा आप लोग जानते हैं कि तीन महीने पहले आप सबके आशिरवाद से प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनी और जिस तुरंद गती से कॉंग्रेस की सरकार ने फैसरिल लेने चालू किये चाहे वो निशुल्द दवा योजना में दवायों की बड़ोत्री की गई हो चाहे वो बेरोजगारी भत्ता बढ़ाया गया हो चाहे ये गोशना की गई किसानों के कर्ज माफी की मुझे खुशी है कि तीन महीने पहले जब कॉंग्रेस की सरकार बनी रास्तान में जित्ते तुरंद गती से ये फैसले हुए है और मुझे पूर्ण विशास है कि आप लोग के आशिरवाद और समर्तन से जो बाकी का समय है कॉंग्रेस सरकार का रास्तान में वो ऐसे जनित के फैसले आगे भी दिरंतर जारी रहेंगे पहले जब भाज़पा की सरकार थी आप लोगों ने देखा होगा मारवाड के साथ किस तरह का सौतेला विवार किया गया विशेश तोर पे जोधपुर लोकस्वाशेत्र के साथ जोधपुर जो रास्तान का दूसा सबसे बड़ा शेहर है जो स्मार्ट सिटी में आना चाहिए था उसको भाज़पा की सरकार ने स्मार्ट सिटी में नहीं लिया अगर आज ये जोधपुर स्मार्ट सिटी में नहीं आ पाया इसका केवल कारण भाज़पा की सरकार है हमें इस बात का ध्यान रखना होगा पिछली कॉंग्रेस की सरकार ने रिफाइनरी का प्रोजेक्ट बार्डमेर में शिलानियास कराया था मगर अफसोस बाजपा की जो पिछली सरकार थी उसने इस रिफाइनरी के प्रोजेक्ट को भी ठंडे बस्ते में डाल दिया आज अगर ये रिफाइनरी समय पे लग गई होती तो ये तै था कि मारवाड के युवाओं को बहुत सारा रोजगार मिलता यहाँ पे ना केवल बाड़मेर बलकि दूसरे मारवाड के जो दूसरे आसपास के जिले हैं जोदपुर और दूसरे जिले हैं यहाँ पे दूसरी कई प्रकार की इंडस्ट्री और फैक्ट्रियां लगती मगर भाजपा ने इस रिफाइनरी को भी ठंडे बस्ते में डाला यह हमें ध्यान रखना होगा कि कॉंग्रेस जब जब आई है उसने विकास की बात की है विशेश तोर पे जब जब कॉंग्रेस सरकार रही मारवाड पे विशेश ध्यान दिया गया आप लोगों के आशिरवाड से कॉंग्रेस की सरकारों ने जब जब सत्ता समाली तब जोदपुर में बड़े बड़े इंस्टिट्यूट आए चाहे वो एम्ज हो चाहे लाओ यूनिवरस्टी हो एगरिकल्चर यूनिवरस्टी हो आई रूएज यूनिवरस्टी हो यहाँ पे जोदपुर में हाई कोट की बहुत बड़ी बिल्डिंग इस नापना हुई यह सब आपके आशिरवाद और सयोग और समर्थन की वज़े से हुआ क्योंकि आपने कॉंग्रेस के उपर विश्वास रखा कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं पे विश्वास रखा मैं इस मौके पे आप लोग बड़ी संख्या में यहाँ नामंकन की इसरेली में पदा रहे हैं मैं आप तमाम लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग अपना आशिरवाद समर्थन और स्योग मुझे आने वाली 29 तारिक को देंगे मैं निरंत मैं आपको ये भी विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आप लोगों के बीच में रहके आप लोगों के बीच में रहके आप लोगों के साथ अगर कोई अन्याय अत्याचार हुआ उसमें संगर्श करूंगा आप लोगों के आवास उठाओंगा चाहे वो जैपुर की सरकार हो और चाहे वो दिल्ली में हो आपके सुख दुख में आप लोगों के साथ खड़ा रहूंगा इस वक्त मैं विशेश तोर पे आपको बताना चाहूंगा मैं आभारी हूँ हमारे प्रभारी महासचिव आदरने श्री अविनाश पांडे जी का और हमारे युवा प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष श्री सचिन पाइलेट जी का कि उन्होंने मुझे यहाँ पे आके अपना समर्थन और आश्रिवाद दिया मैं विशेश तोर पे जो तमाम दूसरे मंत्री मंडल के सदस्से हैं रास्तान सरकार के उनको भी बहुत बहुत आबार कि आप सब लोग यहां पदारे और जोद्पुर लोक्सवाद शेत्र के तमाम जन जो यहां पे आज पदारे हैं और जो रास्तान के दूसरे शेत्रों से भी कारे करता और नेता यहां पदारे हैं मैं उनको भी बहुत बहुत मेरी और से धन्यवाद देता हूँ कि आप लोग अपना अशिरवाद, सयोग और प्यार देने मुझे यहां पदारे मैं आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद, इनी शब्दों के साथ धन्यवाद, जैहन